हमारा आज का वीडियो उन लोगों के लिए जिनको हमेशा ये कन्फ्यूज़न होता है कि हमें आईटीआर फाइल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्योंकि कुछ लोग सोचते हैं कि अगर हमारी इनकम टैक्सेबल नहीं है तो हमें आईटीआर फाइल नहीं करना चाहिए। लेकिन दोस्तों, हम आपको बता दें कि अगर आपकी इनकम भले ही आई भले ही टैक्सेबल नहीं हो, लेकिन फिर भी आपको आईटीआर फाइल करना चाहिए, जिससे कि आपको बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। हम आपको बता दें कि आयकर कानून के मुताबिक ढाई लाख रुपए की टैक्स छूट की सीमा के अंदर कमाने वाले लोगों को आईटीआर भरने की कोई भी बाध्यता नहीं होती है। इसी तरह 60 से ज़्यादा और 80 से कम उम्र के लोगों की सालाना आमदनी 3 लाख रुपए और 80 साल के ऊपर के किसी भी व्यक्ति की सालाना आमदनी अगर 5 लाख रुपए है तो सरकार के हिसाब से उन्हें आईटीआर भरने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। हम आपको बताते हैं कि ग्रॉस टोटल इनकम यानी कि जीटीआई में इनकम टैक्स एक्ट के बताए हुए आय के सभी 5 स्रोतों से यानी कि सोर्सेस से हुई कमाई आती है। इसकी गणना आयकर कानून की किसी भी धारा मसलन 80C, 80U आदि में मिल रहे टैक्स छूट के बिना की जाती है। यानी मैं एक आपको एग्जांपल देने की कोशिश करता हूं कि अगर आपकी ग्रॉस टोटल इनकम यानी टोटल जो आय है वो अगर 3,30,000 रुपये है और आपने अगर 80C के तहत 1 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करके रखा है तो आपकी टैक्सेबल इनकम सिर्फ 2,30,000 रुपये ही होगी। लेकिन आपकी ग्रॉस टोटल इनकम कितनी है? 3.30 लाख रुपए और टैक्स छूट की सीमा से ज़्यादा है। मतलब आपकी ग्रॉस टोटल इनकम टैक्स छूट की सीमा से ज़्यादा है। टैक्स छूट की सीमा कितनी है? 2.5 लाख रुपए। तो आपको आईटीआर ज़रूर फाइल करना चाहिए। हम आपको बता दें कि आपकी आय मूल छूट सीमा यानी कि बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से तो कम है, लेकिन देश से बाहर आपकी कोई संपत्ति है या देश से बाहर के किसी संस्थान में आपका कोई फिनेंशियल इंटरेस्ट है या आप देश से बाहर किसी अकाउंट के साइनिंग अथॉरिटी हैं या देश से बाहर किसी संपत्ति अथवा फिनेंशियल इंटरेस्ट से आपको फ़ायदा मिला है या फिर दोहरे कराधान समझौते यानी कि डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट के तहत आपने टैक्स छूट लिया है दोस्तों, तो भी आपको आईटीआर भरना चाहिए। हम आपको बता दें कि कर योग्य आमदनी नहीं होने पर भी आमदनी आईटीआर भरने की कोई कानूनी बाध्यता नहीं है, लेकिन यह ध्यान रखने वाली बात है कि कानूनी बाध्यता नहीं रहने के बावजूद अगर आप आईटीआर फाइल करते हैं तो आपको इस तरह से कुछ फ़ायदे होते हैं।
सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि संभव है कि आपने कहीं पर इन्वेस्टमेंट किया हो और उस इन्वेस्टमेंट पर टीडीएस यानी कि टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स कट गया हो, तो आईटीआर से आपको सीधा फ़ायदा होगा। अगर टीडीएस कट गया है तो उसको वापस लेने के लिए आपको रिटर्न फाइल करना होगा और आपको आईटीआर भरना होगा। इसके अलावा ये आपको लोन और वीज़ा पाने में मददगार होता है। आपको कितनी रकम तक का कर्ज दिया जा सकता है या आप कितनी बार कर्ज लेने के योग्य हैं, यह आपकी इनकम से डिपेंड होता है और आपकी आमदनी की पुष्टि आपकी ओर से फाइल आईटीआर से होती है। इनकम टैक्स रिटर्न से आपकी कुल सालाना आमदनी और इस पर दिए गए टैक्स की जो पूरी जानकारी होती है वो उसी से मिलती है कि आप कितनी अर्निंग कर रहे हैं। अलग-अलग एजेंसियां आईटीआर में दी गई जानकारी के आधार पर ही लोन और वीज़ा जारी करने के फैसले लेते हैं। जब भी कभी आपको मुआवजा लेना हो तो उस टाइम आईटीआर आमदनी का बहुत अच्छा एक सबूत होता है। हम आपको बता दें कि मोटर व्हीकल्स एक तो दुर्घटना में हुई मौत या अपंगता की स्थिति में मुआवजे का दावा करने के लिए आईटीआर मुहैया कराने को बाध्यता नहीं करता है, लेकिन दिल्ली हाईकोर्ट ने सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन के मामले में आईटीआर की ज़रूरत बताई है। दरअसल कंपनसेशन की रकम तय करते टाइम संबंधित व्यक्ति की इनकम कितनी होती है उस पर बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं, तब आईटीआर इनकम के सबूत के तौर पर पेश किया जा सकता है। अगर आप प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं तो सैलरी स्टेटमेंट और छः महीने के बैंक स्टेट में ही स्टेटमेंट में ही पर्याप्त सारी चीज़ें हो जाती हैं। लेकिन अगर आप प्राइवेट या गवर्नमेंट सेक्टर में काम नहीं करते हैं और आप सेल्फ एम्प्लॉयमेंट हैं, सेल्फ खुद का काम करते हैं, तो उस कंडीशन में आपको आईटीआर ही आपके पास एकमात्र सैलरी प्रूफ होता है। इसके अलावा कानून का सम्मान करने वाले नागरिक के तौर पर आपको अपनी आमदनी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को बताना चाहिए। इस लिहाज से भी आईटीआर भरना ज़रूरी है। तो दोस्तों, अब इस वीडियो को देखने के बाद आप समझ ही गए होंगे कि अगर आप आईटीआर फाइल करते हैं तो आपको कितने फ़ायदे हो सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर करें, जिससे कि उन लोगों को भी इस बारे में पता चल सके। और अगर अभी तक आपने V For Vinnovative को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाइए, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें।